तो आज की वीडियो हमारी यामाहा रे जैडार इसकुटी पे बनने वाली है जिसका हम लोग पीपिएफ करने वाले हैं तो चलिए देखते हैं इसका पीपिएफ कैसे किया जाता है हुश हम लोग पीपिएफ स्टार्ट होने वाला जिस पारट पहं भीपिएफ करने वाले वसको अच्छे से क्लीन कर लेना है अब हम लोगों ने पीपिएफ का कर्पी त्यार कर लिया है अब जो हम लोग सेंपू एंड वाटर का स्प्रे यूज कर रहे हैं ताकि ये अच्छे से चिपब जाये अब हम लोग इसने हाट एर गन का भी यूज करेंगे ताकि ये अच्छे से से शेट हो जाए हम लोग स्क्यूजी की हेल्प से भी इसको चिपका देंगे ताकि एक स्लीम और टाइट लुप दे सकें इसी तरह सारे पार्ट्स में हम लोगों का पीपीफ हो चुका है अब आती है कपिंग की बारी इसको हम लोग अच्छे से काट लेंगे जैसे हम लोगों का पीपीफ खरापना हो एक से काटेंगे हम लोग धीरे से ध्यान से चोटे से पार्ट में कटिंग होना थोड़ा मुस्किल होता है लेकिन फिल भी हम लोगों का ध्यान से करेंगे जाकि अच्छे से बैट जाए और हम लोगों का एक फिनिशिंग लुका सकें खंदर की पार्ट में तोगा हीट की देंगे ताकि अच्छे से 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 हो जाए और यह उक्डेना अब जो है जो अन्नेसिसेरी पार्ट से इसको हटा दिया जाएगा इस कुटी के मीटर पर भी ट्रिपल लेयर का पीपिएफ कर लिया गया है अब इसको इसको जी की हल्प से सेट किया जा रहा है सो गाइस कैसा लगा इस स्कुटी का पीपिएफ हम लोग का यह फर्स टाइम था आई होप आप लोगों को पसंद आया होगा और इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले और कमेंट सक्से में बताएए कि आपको कैसा लगा और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को साहब दरें सो गाइस अभी स्कुटी का फारनल लुक रेडी है जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कोल भी प्रैक रह गहरा नहीं है फुल अन ब्लॉस एंड मैंट मेंसिंग लुगा रहा है को इन रांड इस वाल्स पाइं तो क्रीएट इस अंग को भुश प्रभाचम डसे अजिए